नमस्कार, मैं हूँ प्रज्ञा मिश्रा और आप देख रहे हैं उल्टा चश्मा यूसी। हाथरस कांड में सीबीआई की रिपोर्ट में उन चारों ठाकुर अपर कास्ट लड़कों को गैंगरेप और मर्डर का दोषी पाया गया है, जिनको भारतवर्ष के कुछ चाटुकार पत्रकार निर्दोष बता रहे थे, जिनको बचाने के लिए हिंदूवादी तिलकधारी संगठनों ने दसियों पंचायतें कर डाली थी।
जो तू यहाँ राजनीति कर रहा है ना तुझे भरोसा दिला देगा धवरिया
क्या क्या लड़कों ठाकुर घर में पैदा होना अपराध है क्या ये जो लड़के हुए हैं?
एक बार एक बार भरोसा दिला बेटे मारा तेरे मुलाकात करने तेरे भाई आए बड़े। आजा।
सीबीआई ने जाँच करके जो चार्जशीट लगाई है, उसमें कहा है कि हाथरस की दलित बिटिया गुड़िया के साथ गैंगरेप किया गया और उसके बाद उसको बड़ी बेरहमी से मार दिया गया। तो अब mister ADG law and order Prashant Kumar ji, आप तो बड़ा मूछों पर ताव देकर कह रहे थे कि लड़की के साथ रेप हुआ ही नहीं है। जो भी पत्रकार हाथरस की दलित गुड़िया की खबर में रेप का शब्द इस्तेमाल करेगा, उसके खिलाफ आप एफआईआर लिखेंगे। जाँच करने वाली सीबीआई ने खुद कह दिया है कि बिटिया के साथ रेप हुआ है, रेप।
उसमें किसी तरह का स्पर्म और शुक्राणु नहीं पाया गया है। इससे स्पष्ट होता है कि कुछ लोगों के द्वारा प्रदेश में गलत तरीके से जातीय तनाव पैदा करने के लिए इस तरह की चीज़ें कराई गई।
ऐसे चलाएँगे आप लॉ एंड ऑर्डर। पुलिस में भर्ती होते समय नेताओं की चापलूसी करने की आदत डाली थी या फिर आपने ये सब बाद में सीखा है? वर्दी पहनते समय ये कसम तो नहीं खाई होगी कि राजनीति के नफा नुकसान के हिसाब से मैं अपनी पुलिस का इस्तेमाल करूँगा। अगर किसी लड़की के साथ रेप से सरकार की बदनामी होगी तो उसकी लाश को तुरंत जलवा दूँगा। रेप की वारदात को मैं घोल कर पी जाऊँगा। ज़ाहिर है, ये कस्में तो आपने नहीं खाई होंगी। अब सोचिए कि जब आपसे आपके बच्चे पूछेंगे कि पापा आप कैसे अफसर थे तो क्या जवाब देंगे? खैर छोड़िए, आप मुँह नहीं दिखा पाएँगे। जवाब क्या देंगे? संविधान की रक्षा करने की कसम खाई थी और सेवक बनकर रह गए हैं। सोचना अगर समय मिले तो। जिस बेटी के साथ बलात्कार हुआ, उस बिटिया को अपमानित किया गया। कहा गया कि वो अपने यार से मिलने गई होगी, बाजरे के खेत में ऐश कर रही होगी, घर वालों ने ही मार दिया होगा, उसका कहीं चक्कर चल रहा होगा। इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि राष्ट्रीय मीडिया उनको हीरो बनाता रहा जो गैंगरेप के आरोपी थे। क्या आपको याद है कि कैसे इस केस को अपर कास्ट और ठाकुर और दलितों के बीच की लड़ाई साबित कर दिया गया था? कैसे न्यूज़ चैनलों की अपर कास्ट मानसिकता बज बजाने लगी थी? और हाँ, एक बात याद रखिएगा, मैं खुद अपर कास्ट हूं, मैं खुद ब्राह्मण कन्या हूं, लेकिन कभी किसी गरीब या दलित भाई बहन का अपमान नहीं होने दूंगी और ना ही मैंने किया है। आगे सुनिए कैसे गैंगरेप करने वाले चारों ठाकुर लड़कों के घर वाले टीवी पर दहाड़ रहे थे। किसी ने कहा था कि मेरा बेटा तो फैक्ट्री गया था, किसी ने कहा कि लवकुश पानी पिलाने आए थे, किसी ने कहा कि अगर गैंगरेप हुआ था तो लड़की चलकर कैसे गई, किसी ने कहा कि चली भी गई तो उसके बाद दूसरा बयान क्यों दिया। कुछ लोग तो कॉल डिटेल्स तक निकाल कर ले आए थे। कुछ मीडिया चैनलों पर नक्सली भाभी का एजेंडा चलाया जा रहा था। कुछ ने पीएफआई कहकर पूरा मामला डाइवर्ट करने की कोशिश की, लेकिन आखिर में आखिर में सीबीआई की चार्जशीट में साफ साफ कह दिया गया कि चारों अपर कास्ट ठाकुर लड़कों ने ही बच्ची के साथ गैंगरेप किया था। डीएम, एसडीएम, पुलिस पहले दिन से इस पूरे केस में बहुत कुछ छुपा रही थी, इसीलिए लाश को रातों रात जलवा दिया गया। कई दिन तक घर वालों को बंधक बनाकर रखा गया। बीजेपी नेता जेल में आरोपियों से मिलने जाते थे, ठाकुरों के सम्मान में सभाएं हो रही थी। ये सब क्यों हो रहा था आप जानते हैं? मैं बताती हूं, ये सब इसलिए हो रहा था क्योंकि जिनके लड़कों ने गैंगरेप किया वो थे ठाकुर, और जिनकी लड़की के साथ गैंगरेप हुआ वो दलित थे। इसमें विलन आईएएस, आईपीएस और सुपारी मीडिया है। खैर, सत्य की जीत होती है, इसलिए सत्यमेव जयते।